पिछले साल इन दिनों आसमानी संकटों के चलते किसानों को काफी नुकसान हुआ। इस वर्ष भी वरुण देवता की कृपा दृष्टि रहेगी, इसी उम्मीद से किसानों ने खेतों में बुआई की, परंतु बुआई के बाद गत 15 से 20 दिनों से ही बारिश अचानक गायब होने से अब उसका असर खरीफ की बुआई पर देखने को मिल रहा है। अभी तक मात्र अट्ठावन प्रतिशत ही क्षेत्रवार बुआई जिले में होने का अनुमान है।
इसमें सबसे पिछड़ी हुई मौदा तहसील है। मौदा में केवल दो दशमलव इक्यावन प्रतिशत ही बुआई हुई है। ऐसे में बुआई में हो रहे विलंबन का परिणाम उत्पादन पर भी होने की संभावना है। बारिश के अचानक नरादर होने से कुछ किसानों पर दोबारा बुआई की नौबत आ सकती है। जिले में खरीफ सीजन साल 2023 से 24 के लिए कृषि विभाग ने चार लाख सतहत्तर हजार हेक्टेयर क्षेत्र में नियोजन किया। इसमें सर्वाधिक क्षेत्र कपास के दो लाख पच्चीस हजार हेक्टेयर होने का है अनुमान है, परंतु इस वर्ष कपास को भाव नहीं मिलने से किसान ने फिर एक बार सोयाबीन को अपनी पहली पसंद बनाई है। तो वहीं धान बयानवे हजार, सोयाबीन उनबे हजार चार सौ हेक्टेयर, तुअर पचपन हजार हेक्टेयर क्षेत्र में बुआई का नियोजन किया गया है। इसके चलते किसानों ने मानसून पूर्व तैयारियां कर ली थी। भले ही मानसून के आने में थोड़ी देर हुई, लेकिन मानसून के दस्तक देते ही किसानों ने धीरे-धीरे बुआई कार्य में गति लाई, परंतु बारिश के नदारद होने से किसान अच्छी बारिश के लिए भगवान से प्रार्थना कर आसमान की ओर आंखें कड़ाए हुए हैं। आगामी और कुछ दिनों तक यही हाल रहा तो बारिश नहीं हुई तो निश्चित ही किसानों पर दोबारा बुआई की नौबत आ सकती है। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।